हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले यूपी tgtpgt से संबंधित latest news. देखिएगा, जो उत्तर प्रदेश के अंदर tgtpgt का जो एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा वो करवाया जाएगा आपका नया शिक्षा सेवा चयन आयोग के द्वारा। उसी से रिलेटेड आज की अपडेट है। साथ ही साथ यहाँ पे आर ओ आर ओ का जो नोटिफिकेशन है वो आ चुका है, 411 पोस्ट है इसमें। और इसके अलावा देखिएगा एल टी ग्रेड जो शिक्षक भर्ती है इसका नोटिफिकेशन भी आपको बहुत ही जल्द देखने को मिलेगा इसमें। तो यहाँ पे जो सबसे पहले न्यूज़ है आपका, यहाँ पे नया शिक्षा सेवा चयन आयोग की जो है नियमावली जो है आपकी तैयार हो चुकी है। और राज्य शिक्षा सेवा चयन आयोग का जो अधिनियम है बनने के बाद अब समिति ने नियमावली जो है आपकी तैयार की है इसे न्याय विभाग को भेज दिया। इस आयोग के जल्दी अस्तित्व में आने की जो है उम्मीद है। और ये मान के चलेगा आपकी जो टीजीटी और पीजीटी की एग्जाम डेट जो आपकी घोषित की जाएगी कम से कम आपकी 50 दिन पहले आपकी ये की जाएगी। और अभी आप ये मान के चलेगा इसमें अक्टूबर चल रहा है, अक्टूबर नवंबर दिसंबर, तो अगर ये बहुत ही जल्द आपका रेडी हो जाता है तो ये मान के चलेगा दिसंबर एंड तक ये परीक्षा जो है हर हाल में हो जाएगी आपकी, क्योंकि ये फिर आपका जो है, क्योंकि आयोग के बनते ही जो है आपकी tgtpgt की जो भर्ती है इसको जो है आपका कंप्लीट करवाया जाएगा। और आपकी रही बात आपकी एलटी ग्रेड और आपकी आप यहाँ पे जीआईसी की, इसका जो नोटिफिकेशन है इसका भी बहुत ही जल्द जो है जारी किया जाएगा। और इसको जो कंडक्ट कराया जाएगा आपका यूपीपीएससी के द्वारा जो है करवाया जाएगा। अभी आप सोच रहे हैं काफ़ी समय से लगातार न्यूज आ रही है, भाई इसके लिए काफ़ी जो है आंदोलन भी चल रहा है इसमें। और 2018 में वैकेंसी आई थी और लगभग अभी तक 10,000 से ज़्यादा जो पद है अभी आपके जीआईसी और एलटी के अंदर खाली है। और आयोग की कोई भी वैकेंसी होती है उसमें देखिएगा फॉर्म भरवाने के बाद जो है बहुत ही ज़्यादा कम समय दिया जाता है आपका पेपर में। जैसे आपका जीआईसी में पिछली बार अभी जो है पेपर हुआ था। इसके अलावा जैसे आपने देखा है आपकी केवीएस की एक भर्ती आई थी अभी, तो केवीएस में क्या हुआ था, केवीएस में भी आपका फॉर्म भरवाया उसके कुछ ही समय के बाद आपकी एग्जाम डेट आ गई थी। ऐसे डी ट्रिपल एस में हुआ था, ऐसे ही आपका इसमें होगा। तो अभी अपनी तैयारी जितनी भी है उतने में और दोगुनी मेहनत से जो है लग जाइएगा इसमें। और साथ ही साथ देखिएगा यहाँ पे आपका जो है एक जो न्यूज़ है आपकी शिक्षक भर्ती से रिलेटेड, ये है आपकी बिहार से, क्योंकि बिहार के अंदर आप सभी को मालूम है कि आपका एक टीजीटी और आपकी पीजीटी और तीसरी जो भर्ती आपकी जूनियर की, इसके लिए जो आवेदन होगा ये आपका 19 अक्टूबर से शुरू हो जाएगा इसमें। और जो जूनियर भर्ती है इसमें वहाँ पे जो है 31,000 पोस्ट है। कितनी है? 31,000 पोस्ट है। तो इसमें आपकी तीन सब्जेक्ट के लिए आपकी भर्ती होगी। इसमें एक होगा आपका साइंस होगा, दूसरा यहाँ पे आपका जो है एसएसटी होगा और तीसरा होगा यहाँ पे लैंग्वेज आपकी। और जूनियर के लिए देखिएगा आपका जो है सीटेट आपका यहाँ पे जो जूनियर वाला है वो आपका जो है क्लियर होना चाहिए उसमें। यहाँ पे ये देख सकते हैं आपकी जो है इसमें न्यूज़ आपकी 15 अक्टूबर तक जो है 6 से 12 के 70,000 शिक्षकों की आपकी वैकेंसी और यहाँ पे जो है सिलेबस वगैरह यहाँ पे आपका जो है जारी किया जाएगा। और नवंबर अंत तक यहाँ पे देखिएगा इसमें, यहाँ पे देखिएगा नवंबर अंत तक यहाँ पे दिसंबर में आपका फाइनल रिजल्ट आपका यहाँ पे आएगा, यानी कि नवंबर के एंड में ये परीक्षा होगी, दिसंबर में आपका रिजल्ट आ जाएगा। बहुत ही जल्दी से आपकी ये भर्ती जो है आपकी बिहार वाली कंप्लीट करवाई जाएगी, लेकिन उत्तर प्रदेश के अंदर इसके बिल्कुल विपरीत हो रहा है।